हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे आए हो? आप सब अच्छे हो गए। आज मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगी कि हम बिना बुकरम के अपने गले को कैसे फिनिश कर सकते हैं। चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और ये पट्टी की कटिंग ना करके आपको मैं एक नई स्टाइल से इस कुर्ती को बनाना, गले को बनाना बताऊंगी। अब हम ऐसे क्या करेंगे, जो ये हमने कपड़ा लिया है इसको ऐसे ले लेंगे। तो इस कपड़े की विड्थ हमारी, जो ये हमारा फोल्डेड हिस्सा है, इसको अपनी साइड ऐसे रखना है। तो जो हमारी विड्थ है ये तीन इंच ली थी हमने गले की, तो इसको ऐसे तीन इंच लेना है। और उसके बाद इसको ऐसे बिछा देना और तीन इंच के बाद कम से कम हमारा तीन इंच आगे और कपड़ा होना चाहिए। तो ये हमारा टोटल छः हो गया और डबल करके छः और सिंगल करके ये बारह हो जाएगा। तो हमें बारह इंच चौड़ा कपड़ा लेना है। और ये हमने ऐसे हमने अपने गले की कटिंग आठ थी, तो इससे भी कम से कम हमारा दो इंच कपड़ा नीचे होना चाहिए।
साढ़े सात इंच की थी।
तो ये हमारा टोटल कितना हो गया, साढ़े नौ इंच लंबा और छः इंच चौड़ा हमारा कपड़ा हो गया। तो चलो अब इसको हम कटिंग करते हैं। इसको हमने ऐसे डबल करके बिछा लिया है। अब हम क्या करेंगे कि जो हमने अपने नेक कटिंग करी थी इसमें से, और जो ये कपड़ा हमारा बीच का निकला था, अब ये हमारा बैक, अब हम इसको ऐसे बिछा लेंगे। ऐसे बिछाने के बाद ऐसे ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा राउंड शेप में आ गया है। अब इससे कम से कम अब हम दो इंच के ऐसे निशान लगाते हुए कपड़े की कटिंग करेंगे। अब हम इसके ऊपर कटिंग करेंगे दोनों के ऊपर। पहले हम जो आउटर वाला है उसकी कटिंग करते हैं। ये आउटर वाले की कटिंग होगी और अब हम इनर वाले की कटिंग करेंगे। ये इनर साइड की कटिंग है। ये हमारा कटिंग हो गया, ये बैक का है। तो अब हम क्या करेंगे, जो ये हमारा सेंटर का फोल्डेड हिस्सा है इसमें अब हम छोटे छोटे दोनों साइड ऊपर नीचे, इनर साइड और आउटर साइड दोनों साइड हम नोचेस लगा लेंगे। तो ये हमें पता चल जाएगा कि ये हमारा सेंटर का है। तो जो ये हमारी बैक कुर्ती का बैक पीस है इसके साथ इसको ऐसे रख देंगे। अब हम अपने फ्रंट के गले की भी ऐसे ही कटिंग करेंगे। हम अपना फ्रंट की कटिंग करते हैं। मेरे पास कपड़ा कम था तो इसलिए मैंने इसके अंदर दो पीसेस को जोड़ के सिलाई करके इनको एक कर लिया है। तो ये अब हमारा सेंटर वाला हो गया है। तो अब हम क्या करेंगे कि जो हमारा फ्रंट हमने कटिंग करी थी नेक, तो जो ये हमने स्टिच की हुई है, सिलाई लगाई हुई है, इसके बाहर जहाँ ये सिलाई का निशान है इसके बाहर इसको ऐसे रखते हुए ऐसे निशान लगा के कटिंग करेंगे। ये कर लिया। अब ऐसे हम यहाँ पे भी दो दो इंच के निशान लगाते हुए कटिंग कर लेंगे।
अब ये हमारा फ्रंट की भी कटिंग हो गई है। चलिए अब मशीन पे चलते हैं कि देखते हैं कि इसको कैसे जोड़ते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे कि जो ये हमारा आउटर सिम जो हमने ये अपने नेक की फिनिशिंग कटिंग कर, कटिंग करी थी, जो हमने पट्टी लगानी है, जो हमारी ये बाहर की साइड है, ये हमारी ऐसे हो गई है। ये देखिए, ये हमने इसको ऐसे फैला लिया है, हमने इसको ऐसे राउंड शेप में रख लिया है। और जो ये हमारी बाहर की साइड है, ये ये हमारा अंदर लगेगा कपड़ा और ये बाहर लगेगा। तो इसकी साइड हम क्या करेंगे, उल्टी साइड हाफ हाफ इंच का, हाफ आधा इंच का मार्जिन देते हुए अब हम यहाँ पे कच्ची सिलाई करेंगे। ऐसे हम इसको <clears throat> हाफ इंच का ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और अपनी कच्ची सिलाई देते हुए जाएंगे। चलिए कच्ची सिलाई देते हैं। और जो ये हमारा जॉइंट आया था, अब हम इसको ऐसे चीर लेंगे, ऐसे फैला लेंगे और ऐसे इसको यहाँ पे फोल्ड कर देंगे। ये हमारा फ्रंट का हो गया, ऐसे हम बैक का सिलेंगे। अब हमने फ्रंट और बैक नेक की फिनिशिंग को द हाफ इंच का मार्जिन देते हुए कच्ची सिलाई दे लिया। अब हम इसको अपने कुर्ती के ऊपर अटैच करेंगे। कुर्ती के ऊपर अटैच करने के लिए क्या करेंगे कि जो ये हमारा कुर्ती का सेंटर है और जो हमारा ये नेक का सेंटर है, अब हम कुर्ती का अपना राइट साइड ऊपर रखेंगे। तो ये हमारा कुर्ती का सेंटर हो गया और ये हमारा जो हमने नेक लगाना है उसका सेंटर हो गया। तो इसको यहाँ से ऐसे बीच में से रखेंगे और सेंटर से ही सिलना शुरू करेंगे। पहले एक साइड से सिलेंगे फिर दूसरी साइड से। तो इसको ऐसे रखेंगे और आपने जितने इंच का मार्जिन रखा है, हाफ का रखा है या पॉइंट टू का रखा है, अब हम उस हिसाब से इसको सिलना शुरू करते हैं। और हमें ये बिल्कुल भी खींचना ना ये कपड़ा खींचना है ना ये कपड़ा खींचना है, तो इसीलिए क्योंकि ये हमारी प्रॉपर वही कटिंग हुई है जो हमने कुर्ती के नेक पे की थी, तो इसलिए कोई आगे पीछे नहीं होगा, इसलिए अब इसको सिलना शुरू करते हैं। दोनों का हमने सॉफ्ट हैंड से काम करना है। ये हमारा एक साइड लग गया, अब हम इसको दूसरी साइड से लगाएंगे। तो अब हम कुर्ती को दूसरी साइड ऐसे पलट लेंगे, फिर जहाँ से हमने सेंटर की सिलाई शुरू करी थी वहीं से अब दोबारा हम सेंटर की सिलाई शुरू करेंगे। तो ये अब हमारा प्रॉपर ये हमारी सिलाई लग गई है। अब हम इसको ऐसे पलटेंगे, जो ये हमारा कपड़ा है जो हमने इसकी फेसिंग लगाई थी इसको ऊपर रखेंगे और इसको ऐसे पलटेंगे। जो ये हमने मार्जिन लिया था ये हमारा मशीन का जो फुट है इस साइड होना चाहिए, यानी कि राइट साइड होना चाहिए। तो इसको ऐसे पलटेंगे और हमने जो ये फेसिंग लगाई थी इसके ऊपर सिलाई एक पैर की लव की सिलाई देना शुरू करेंगे। ये हमारा जो कुर्ती का मेन पीस है उसके ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए।
यह हमारा देखिए हमने ये सारी सिलाई लगा दी थी। अब हम इसके ऊपर कच्चा टंका मार के इसको अब हम तैयार करेंगे। तो जो हमने ये सिलाई करी थी अब इसको ऐसे अंदर लेके यहाँ से ऐसे कच्चा टंका लगाते हुए इसको स्टिच करेंगे और बाद में इसके ऊपर हम हेमिंग करेंगे। अगर आपकी चॉइस है कि आप इसके ऊपर सिलाई मार के इसको ठीक कर, सेट करना चाहते हो या तुरपाई करके, तो मैं इसके ऊपर तुरपाई करूँगी, तो इसलिए मैं इसको कच्चे टंकों के साथ सेव कर रही हूँ। और इसको इधर से हम ऐसे फोल्ड करते जाएंगे और ये हमारी बराबर ऐसे आती जाएगी और खींचना हमें कोई भी कपड़ा नहीं है। ये देखिए अब हमारा गला बिल्कुल जिस जो मैंने आपको टिप दी थी, ट्रिक्स बताई थी, बिल्कुल राउंड शेप में बन गया है। जो अब हमारा जो ये एक्स्ट्रा कपड़ा है इसको हम यहाँ से कटिंग कर देंगे। ये देखिए सारा बन गया है। अब हम ऐसे जो प्रोसीजर इसके ऊपर किया था वो बैक साइड के ऊपर भी करेंगे।
अगर आपको ये मेरी छोटी सी एफर्ट्स पसंद आती है तो प्लीज़ इस मेरे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। अगर न्यू आए हैं तो सब्सक्राइब भी करिए। Thank you for watching my this video. और साथ ही बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, दबा दीजिए जिससे आपको न्यू नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you.